नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ महात्मा बुद्ध की जातक कथाओं में से एक कहानी, अकल के लिए नकल। एक देश में अकाल पड़ा। पानी की कमी से सारी फ़सलें मारी गईं। देशवासी अपने लिए एक वक्त की रोटी भी नहीं जुटा पाते थे। ऐसे समय में कौवों को रोटी के टुकड़े मिलने बंद हो गए। अब वे जंगल की ओर उड़ चले। उनमें से एक कौवा कौवी, उन दोनों ने एक पेड़ पर अपना बसेरा कर लिया। उस पेड़ के नीचे एक तालाब था, जिसमें एक जलकौवा रहता था। वो जलकौवा सारे दिन पानी में खड़े रहकर कभी मछलियाँ पकड़ता, कभी पानी की सतह पर पंख फैलाकर लहरों के साथ नाचता नज़र आता। पेड़ पर बैठे कौवे ने सोचा, मैं तो भूख से भटक रहा हूँ और यह चार चार मछलियाँ एक साथ गटक कर आनंद में है। यदि इससे दोस्ती कर लूँ तो मुझे मछलियाँ खाने को ज़रूर मिलेंगी। वह उड़कर तालाब के किनारे गया और शहद से मीठी बोली में कहने लगा, मित्र, तुम तो बहुत चुस्त दुरुस्त हो। एक ही झटके में मछली को अपनी चोंच में फंसा लेते हो। मुझे भी ये कला सिखा दो। तुम सीख कर क्या करोगे? तुम्हें मछलियाँ ही तो खानी है। अरे, मैं पकड़ दिया करूँगा तुम्हारे लिए, जल कौए ने कहा। उस दिन के बाद से जलकौआ ढेर सारी मछलियाँ पकड़ता, कुछ खुद खाता और कुछ अपने मित्र के लिए, यानी उस कौवे के लिए किनारे पर रख देता। कौवा उन्हें चोंच में दबाकर पेड़ पर ले जाता और कौवी के साथ स्वाद लेकर खाता। कुछ दिनों बाद उसने सोचा कि मछली पकड़ने में क्या है, मैं भी पकड़ सकता हूँ। जल कौवे की कृपा पर पलना ज़्यादा ठीक नहीं है। ऐसा मन में ठान कर वह पानी में उतरने लगा। अरे अरे दोस्त, ये क्या कर रहे हो? तुम पानी में मत जाओ। तुम थल कौवा हो, जल कौवा नहीं। तुम जल में मछली पकड़ने के दांव पेच नहीं जानते, मुसीबत में पड़ जाओगे। जल कौवे ने कहा, यह तुम नहीं, तुम्हारा अभिमान बोल रहा है। मैं अभी मछली पकड़ के दिखाता हूँ। कौवे ने अकड़ कर जल कौवे को जवाब दिया। अब कौवा छपाक से पानी में घुस गया, पर ऊपर नहीं निकल सका।
तालाब में काई जमी हुई थी और काई में छेद करने का उसे अनुभव नहीं था। उस बेचारे ने उसमें छेद करने की कोशिश भी की। ऊपर से थोड़ी सी चोंच दिखाई दे रही थी, पर निकलने के लिए बड़ा सा छेद चाहिए था। अब इसका परिणाम ये हुआ कि अंदर ही अंदर उसका दम घुटने लगा और वह मर गया। अब कौई कौए को ढूंढती हुई जलकौए के पास आई और अपने पति के बारे में पूछने लगी। जलकौए ने कहा, बहन, कौआ मेरी नकल करता हुआ पानी में मछली पकड़ने उतर पड़ा और प्राणों से हाथ धो बैठा। उसने यह नहीं सोचा कि मैं जलवासी हूँ और ज़मीन पर भी चल सकता हूँ, पर वह केवल थलवासी है। मैंने उसे बहुत समझाया, पर उसने मेरी बात नहीं सुनी और उसे अपने प्राणों से हाथ धोना पड़ा। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि अगर हमें किसी की नकल करनी है तो उसके लिए भी हमारे पास हमारी अकल होनी चाहिए। बिना बुद्धि के हम किसी की नकल भी नहीं कर सकते। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ कहानी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसी ही और कहानियों और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।